रिशी कपूर पर निकल गया है सल्मान खान का गुस्सा लेकिन गुस्से का शिकार हुई है नीतु कपूर आधी रात को हुआ था सोनम की शादी में थमाशा अब सल्मान खान ने फिर कर दी एक बार बत तमीजी बॉलिवुड में कुछ अजीव रस्म है दारू से जुड़ा जब भी कोई वाक्या होता है सल्मान का नाम जरूर आता है वाक्या है सोनम कपूर के जर्सेप्शन का सल्मान की एंट्री हुई रात के करीब एक बज़े वो आये बोनी कपूर से मिले अर्जुन कपूर को इगनोर किया रिशी को भी इगनोर किया और आगे बढ़ गए लेकिन अब सल्मान की हरकत रिशी को नागवार गुज़े अब तक रिशी कपूर पार्टी में थे और शायद थोड़ा सा नाराज थे उन्होंने सारा गुसा निकाला सोहेल खान की पतनी सीमा खान पर रिशी कपूर ने सल्मान के लिए सीमा को बहुत बुरी तरह सुनाया ये वाकिया सीमा ने जाकर तुरंट घर की अच्छी बहु बेटियों की तरह सल्मान भाई को बताया और भाई को इस बात का काफी बुरा लगा अब बात बढ़कर हाथ से न निकल जा इसलिए नीतू कपूर को सोहेल खान से माफी मांगनी पड़ी अब कई बाते हैं पहली तो ये कि किसी की शादी की पार्टी थी रिशी कपूर को गुसा है हुए फूफा बनने की जरूरत नहीं थी फिर सीमा को ये बाद बाकियों तक पहुँचानी नहीं थी और अगर पहुँचानी थी तो तूल नहीं देना था और सबसे बुरी बात हुई है कि नीतू कपूर में खुद माफी मांगी है सोहेल खान से पर अब इस पर सवाल कई खड़ होते हैं ये सब सल्मान ने सिर्फ इसलिये किया कि नीतू कपूर रनबीर कपूर की मम्मी है और कट्रीना को बिलकुल पसंद नहीं करती क्या ये कारण है अब रिशी कपूर का इस तरह नाराज हो जाना खुद उनके लिए ही नुकसान दायक साबित हुआ है